Hello aspirants, welcome to IAS Chakra. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट, और आज हमारा है टेस्ट डे थ्री। ठीक है, तो हम चेस कर रहे हैं 25 ऑफ मई 2025 को। ठीक है, इसमें से मैं बता दूं कि आपके जो क्वेश्चंस होते हैं वो, अ, स्टैटिक से होते हैं, करंट अफेयर से होते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड होते हैं, जो कि हम अभी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन चला रहे हैं। ठीक है, तो देखते हैं आज का पहला जो क्वेश्चन है, और please put your answer in the comment section below so that I will जज your performance every day test. Okay, so please आप अपने कम-, आ, आंसर को कमेंट बॉक्स में दीजिए ताकि मैं डे बाय डे आपकी परफॉर्मेंस को चेक कर सकूं कि आपका इम्प्रूवमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। ठीक है, तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है Samudragupta was the first ruler of the Gupta dynasty to adopt the grand title of Maharajadhiraj. ठीक है, और मैं एक ही बार पढ़ूंगा, ठीक है, क्वेश्चन को डबल टाइम नहीं पढ़ूंगा क्योंकि उससे टाइम वेस्ट होगा। तो आप ये काम कर सकते हैं कि आप वीडियो को पॉज करिए और स्टेटमेंट को पढ़िए और क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, और उसके बाद जो है आप अपने, अ, जो कमेंट बॉक्स में दे रखे आंसर को मैच करिएगा, ठीक है, सोल्यूशन से कि आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए। ओके, तो यहाँ जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ महाराजा धीराज इनके पहले जो थे गुप्त डायनेस्टी की जो, अ, फाउंडर थे वो थे श्रीगुप्त, उसके बाद आए घटोत्कच, उस, उसके बाद आए घटोत्कच के घटोत्कच, घटोत्कच, घटोत्कच के बाद आए, अ, चंद्रगुप्त फर्स्ट, ठीक है, चंद्रगुप्त फर्स्ट के बाद समुद्रगुप्त आए। ठीक है, चंद्रगुप्त फर्स्ट जो थे वो महाराजा धीराज के पहले टाइटल उन्होंने अपने आप को उन्होंने, अ, टाइटल दिया। ठीक है, तो यहाँ रॉन्ग हो जाएगा। सेकेंड है Allahabad pillar inscription was composed as a Kavya by Harisena. तो इलाहाबाद पिलर, पिलर इंस्क्रिप्शन को हरिसेन ने ही कंपोज्ड किया था। ठीक है, ये प्रशस्ति क्या होती है आगे देखते हैं। अ- Allahabad pillar inscription is of a special kind known as prashasti meaning in praise of. जो प्रेज ऑफ मीन्स राजा की प्रशंसा करते थे उन्हें प्रशस्ति बोला जाता है। तो ये दोनों आंसर, ये, ये दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएंगे। हमारा जो पहला, आ, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है in the Gupta empire Parambhattarak was a, कौन सा होगा इसका जो आंसर होगा title adopted by Gupta king.
Title adopted by Gupta kings, ठीक है। जो गुप्ता एम्पायर था उसमें जो किंग होते थे उन्होंने अपने आप को ग्रैंड टाइटल देते थे, जैसे महाराजाधिराज, Parambhattarak, ठीक है, ऐसे ऐसे टाइटल देते थे अपने आप को। ओके, तो इसे याद रखिएगा। देखो यहाँ जो minister of minister for foreign affairs वो क्या था? महासंधि विग्रही, ठीक है। ग्रेनरीज का जो इंचार्ज था, इंचार्ज ऑफ ग्रेनरीज वो था, आ, यहाँ देखते हैं ये जैसे ये हैं, ठीक है, ये गुप्ता किंग, ये कह रहा है कि गुप्ता किंग ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म को पैट्राइज किया, पैट्रोनाइज किया था, ठीक है। उनके जो रिलीजियस बिलीफ है वैष्णविज्म, शैविज्म, शक्ति, शक्तिज्म वर्शिप स्टार्ट हुआ था गुप्ता डायनेस्टी में, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। ओके, हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है, consider the following pairs regarding the administration of Harshavardhan. Harshavardhan के एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग क्या करेक्ट आंसर होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट क्या थे और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी, ठीक है। संधि विग्रही, जैसे महासंधि विग्रही वो था गुप्ता डायनेस्टी में, कौन? Minister of war and peace या फॉरेन अफेयर्स, ठीक है, ये था। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। प्रथम कुलिका, प्रथम कुलिक ये किसका हो जाएगा? ये हो जाएगा चीफ, चीफ बैंकर, ठीक है। महादंडनायक chief justice of, chief justice officer थे, ठीक है। तो only and only option B will be the right answer और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट होगा, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, the places Kanchipuram, Aihole and Vatapi are the are commonly associated as. तो ये कौन से प्लेसेस हैं? कांचीपुरम किसकी कैपिटल थी? पल्लवास की। ऐहोल किसकी कैपिटल थी? चालुक्यास की, ठीक है। चालुक्यास नहीं कर सक-, कह सकते, चालुक्यास की वातापी थी, ठीक है। ऐहोल की जो थी वो यादवास की, या फिर कहें कि, अ, जो राष्ट्रकूटास की कैपिटल ऐहोल, ठीक है। तो capital of South Indian kingdoms, option B. Okay, ports handling foreign trade, ports बहुत सारे थे जो कि आगे डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट पिलग्रिमेज सेंटर्स, ये भी, अ, आगे डिस्कस करेंगे जब क्वेश्चन में आएंगे। ये यहाँ पर सोल्यूशन है, आप पढ़ सकते हैं इन्हें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, Uttaramerur inscriptions are related to. Uttaramerur inscription किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है village administration under Chola administration या चोल एडमिनिस्ट्रेशन।
ठीक है, चोल एडमिनिस्ट्रेशन को कौन फाउंड किया था? चोल एडमिनिस्ट्रेशन को जैसे यहाँ, अ, चोल एडमिनिस्ट्रेशन को, अ, कौन फाउंड किया था? विजयालय, ठीक है, विजयालय फाउंड किया था। और यहाँ जो Uttaramerur inscription है वो विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के बनाया था। और यहाँ जब, अ, किंग कौन-कौन से जो ग्रेट किंग थे यहाँ के, जैसे, अ, आदित्य फर्स्ट, ठीक है, और परांतक फर्स्ट जो कि बहुत बड़े किंगडम को जीता था पांड्यास को, ठीक है, अ, पांड्यास को, यस, पांड्यास को जीता था। और यहाँ जो जैसे राजेंद्र फर्स्ट, ठीक है, ये राजेंद्र फर्स्ट भी, अ, जैसे श्रीलंका को जीता। और विजय, अ, जो श्री विजय किंगडम था इंडोनेशिया की तरफ, वो भी इन्होंने, अ, साउथ ईस्ट एशिया का जो श्री विजय किंगडम था वो भी जीता था, ठीक है, वहाँ के किंग को। तो इसका आंसर होगा village administration under Chola administration. Parantaka first naval expedition to Sri Lanka, ठीक है, ये भी चोल किंग थे। Nataraj temple at Chidambaram, military administration of Mauryan kingdom, ये नहीं है आंसर में। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, देखो यहाँ पर जो, अ, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन है वो चोला ने किसके लिए किया? चोलाज ने जो, अ, लो लेवल के, अ, उनकी जो किंगडम के लो, लोअर लेवल के लोअर, लोअर लेवल, जैसे हमारे यहाँ पंचायती राज इंस्टीट्यूशन और म्यूनसिपलिटीज़ हैं, ऐसे चोल किंगडम में ऐसे विलेज एडमिनिस्ट्रेशन होते थे, ठीक है, जिन्हें बोला जाता है उत्तर मेरूर। जो नहीं, Uttaramerur inscription में विलेज एडमिनिस्ट्रेशन का फाउंड, अ, फाउंडेशन मिलता है, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, consider the following statements about the office of the governor as mention in the constitution of India. तो पॉलिटी से रिलेटेड है, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या मेंशन है गवर्नर के टर्म में, गवर्नर के ऑफिस के लिए, ठीक है। जो पहला स्टेटमेंट है, office of the governor is constitutionally under the control and subordinate to the central government. क्या सबॉर्डिनेट है और कंट्रोल करती है central government? No, it is independent body that is mention not mentioned in the constitution, but it is the autonomous body of the governor of office, ठीक है। सेकेंड स्टेटमेंट है, the governor of a particular state should not belong to that state. क्या ये मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में? नहीं। थर्ड स्टेटमेंट है, the president of India must consult the chief minister of the concern state before making the appointment of the governor of that state. ये कन्वेंशन है, ठीक है, ये कन्वेंशन है, ये भी कन्वेंशन है, और यहाँ पर जो कंट्रोल और सबॉर्डिनेट है वो चीज़ गलत है, ठीक है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा नन।
ओके, क्योंकि यहाँ पर ये कन्वेंशन दिया है, ठीक है, गवर्नर के ऑफिस को ये दोनों कन्वेंशन है, ना कि इनमें मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में क्या मेंशन है, ओनली एंड ओनली दो, आ, दो फीचर्स ऐड, आ, मीन्स मेंशन है गवर्नर के लिए कि, या फिर क्वालिफिकेशन उसकी क्या है, टू, यानी he is the citizen of India and he should be achieved twenty five, thirty five years of age और हिज एलिजिबिलिटी, ठीक है, एज ट्वेंटी, थर्टी फाइव है। ओके, तो याद रखिएगा यहाँ ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, consider the following statements. According to first statement है, please read and put your comment, put your answer in the comment section below. According to the Constitution of India, the governor shall from time to time summon the house or each house of the legislature of the state to meet at such time and place as he thinks fit. क्या करेक्ट है? Yes, this is correct. The governor always has to act on the aid and advice of the cabinet and cannot decide on his or her own on summoning the house. क्या ये करेक्ट है? ऑलवेज की बात कर रहा है? नहीं, क्योंकि उसके पास डिस्क्रिशन भी होते हैं, ठीक है, जो कि एड एंड एडवाइस कैबिनेट के तो मानता है, बट ऑलवेज नहीं, उसके पास डिस्क्रिशन है, वो डिस्क्रिशनरी पावर कॉन्स्टिट्यूशन ने दे रखी है। तो statement first is correct, second is the wrong, option A will be the right answer. Correct answer पूछ रखा है। ओके, क्वेश्चन नंबर एट है, consider the following statements regarding the terms of the office of the governor. Office of governor के टर्म्स में बात कर रहा है कि क्या करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, the governor can resign at any time by addressing a resignation letter to the chief minister of the state. तो गवर्नर क्या Chief Minister को किसी भी टाइम दे सकता है अपना रेजिग्नेशन लेटर? नहीं, this is the president of India, president of India को देता है, ठीक है, ना कि गवर्नर को, ओ सॉरी Chief Minister को। The constitution does not lay down the grounds upon which a governor may be removed by the president. क्या करेक्ट है? तो constitution does not lay down the grounds upon which a governor may be removed by the president. Constitution में मेंशन है, यस। तो गवर्नर को किसी भी टाइम, अ, प्रेसिडेंट रिमूव कर सकता है। तो यहाँ जो पहला स्टेटमेंट है वो गलत हो जाएगा, ठीक है। The constitution does not lay down the grounds, क्या ग्राउंड्स ले डाउन है कॉन्स्टिट्यूशन में? नहीं, ठीक है। तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा, तो जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने कोई ग्राउंड यहाँ पर कोई भी, अ, मीन्स फीचर ऐड नहीं किया कि प्रेसिडेंट जो है वो रिमूव करेगा गवर्नर को, ठीक है, किसी भी टाइम वो रिमूव कर सकता है, लेकिन ये कन्वेंशन है, बट कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं दिया है, ठीक है। क्वेश्चन नाइन है, क्वेश्चन 9 है, if any question arises whether a matter falls within the governor's discretion और not, whose decision shall be final and why. तो अगर कोई क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या मैटर जो है फॉल करता है गवर्नर्स के डिस्क्रिशन में या फिर नहीं, तो उसका कौन सा डिसीजन और किसका डिसीजन फाइनल होगा और क्यों। तो यहाँ गवर्नर का ही डिसीजन फाइनल होगा, Governor of the State, because constitution confers, confers him this authority. तो डिस्क्रिशनरी पावर दे रखी कॉन्स्टिट्यूशन ने, ठीक है, इसलिए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा option C, Chief Minister, because he heads the Council of Minister, aid and advice कर सकता है, क्वेश्चन कर सकता है, और उन्होंने जो भी वर्क होता है Chief Minister और गवर्नर के बीच वो कंसल्टेशन हो सकती है, लेकिन जो फाइनल अथॉरिटी है डिसाइड करने की वो ओनली एंड ओनली गवर्नर के पास डिस्क्रिशनरी पावर है। State legislature, since it is the highest law making body within the state, executive का जो हाईएस्ट लॉ मेकिंग बॉडी तो है, बट यहाँ जो एग्जीक्यू-, एग्जीक्यूटिव हेड होता है वो तो गवर्नर ही होता है ना, तो इसलिए ये जो है ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। President of India who advises the governor of the same, क्या गवर्नर को फाइनल अथॉरिटी यहाँ पर जो मैटर होते हैं वो अराइज करते हैं, तो अगर each and every question president को बताएगा तो यहाँ पर जो, अ, स्टेट की जो सिस्टम है, ऑनगोइंग सिस्टम है, वो और ज़्यादा इम्पैक्ट होगा, तो इसलिए ये भी नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहला स्टेटमेंट है, the governor is the head of the state's executive power and acts only on the advice of the Council of Ministers on all matter. All matter की बात कर रहा है, नहीं, कभी वो डिस्क्रिशनरी पावर उसके पास भी होती है, ठीक है। सेकेंड स्टेटमेंट है, while the governor does not have to seek anyone's advice while appointing the Chief Minister, he can appoint a minister only on the recommendation of the Chief Minister. तो कह रहा है कि गवर्नर अपॉइंट किसी भी, किसी की भी एडवाइस नहीं माँगता जब वो अपॉइंट करता है Chief Minister को, लेकिन वह अपॉइंट करता है एक मिनिस्टर को only on only recommendation of the Chief Minister, तो ये करेक्ट हो जाएगा। The governor can determine the time needed for a party to prove its majority और which party must be called first to do so in a hung assembly. तो कह रहा है गवर्नर डिटरमाइन कर सकता है कि कितना टाइम नीड होना, कितना टाइम होना चाहिए for a party to prove its majority और which party must be called first to do. तो कौन सी पार्टी फर्स्ट आएगी जो कि एक हसम, हंग असेंबली में होगा ये सब सारे काम, ठीक है। तो कौन सा स्टेटमेंट होगा, ये भी करेक्ट हो जाएगा, तो option B will be the right answer, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा।
यहाँ पर ये गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर होती है कि, अ, वो बुलाता है पार्टीज़ को, ठीक है। यहाँ पर डिस्क्रिशनरी पावर लगाता है अपनी खुद की, यहाँ पर किसी की भी कंसल्टेशन नहीं होती है, ठीक है, कि ये advice, advice of the council of minister which is headed by the chief minister नहीं होता, ठीक है। Consider the following statements about spices boards. First statement है it is one of the five commodity boards functioning under the ministry of commerce and industry. तो one of the five commodity board है जो ministry of commerce and industry के अंडर में आता है, तो करेक्ट आं-, करेक्ट स्टेटमेंट। सेकेंड स्टेटमेंट है it is responsible for the overall development of the cardamom industry and export promotion of 52 spices listed in the schedule of the Spices Board Act 1986। तो this will be also correct, so option will be C, ठीक है, क्योंकि जो, अ, और ये बॉडी कब, अ, कब यहाँ पर बनाई गई थी स्पाइसेस बोर्ड 1987 में, ठीक है, ये याद रखिएगा 1987 में। और इसका जो हेडक्वार्टर है स्पाइसेस बोर्ड का कहाँ होगा? तिरुवनंतपुरम, केरला में, ठीक है। स्पाइसेस बोर्ड का हेडक्वार्टर तिरुवनंतपुरम में है और 1987 में बनाया गया था। किसके अंडर कौन सा एक्ट बना था? Scheduled of the spices board act 1986, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 है which one of the following has recently organised hashtag play true campaign. तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, ठीक है। नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी क्यों यहाँ पर जो, अ, स्पोर्ट्स के लिए किया गया है कि इसको, अ, मीन्स कि इंश्योर किया गया है कि कोई भी जैसे कि, अ, इलीगल एक्टिविटीज़ होती हैं कि डोपिंग होती है उसको एंटी डोपिंग बनाना है, ठीक है। ये कैंपेन चलाया था नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी ने, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा सी। ओके, क्वेश्चन नंबर 13 है which of the following statements accurately describes apartheid in South Asia, South Africa. Apartheid को साउथ अफ्री-, अफ्रीका में एक्यूरेट कौन सा स्टेटमेंट डिफाइन करता है? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Apartheid was a system of institutionalised racial segregation and discrimination enforced by the South African government during the British time. Apartheid कौन होते थे? जैसे वहाँ पर एक डिमार्केशन था कि जो वाइट पीपल होंगे उनके रेजिडेंस या उनके, अ, उनका टाइम पीरियड, अ, मेंशन था कि इसके, इसके बीच में, इस टाइम के बीच में वहाँ पर ब्लैक पीपल जो है वो ट्रैवल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और मेडिकल, अ, जो, अ, शॉप है वहाँ पर जो है जैसे वाइट पीपल लेंगे तो वो उन्हीं के साथ नहीं कर सकते। तो ये अपार्थीड का कॉन्सेप्ट था during the British time and enforce किया था सा-, British, South African British government, ठीक है। तो correct answer will be B. Okay, question number 14 है which of the, अ, मैं और, और स्टेटमेंट पढ़ता हूँ ताकि क्लियर हो जाए कि कौन सा स्टेटमेंट गलत था। Apartheid was a policy implemented to promote racial equality and integration in South African society. तो अपार्थीड एक पॉलिसी थी जो इम्प्लीमेंट की गई थी प्रमोट करने के लिए रेशियल इक्वालिटी को, रेशियल इक्वालिटी नहीं, and integration in the South African society ये नहीं था। Apartheid was primarily aimed at fostering multiculturalism and diversity in South Africa. क्या ऐसा पॉजिटिविटी है, पॉजिटिव दिखा रहा है, ठीक है। तो अपार्थीड का कोई कंसेप्ट नहीं बनता। Apartheid was a movement led by Nelson Mandela. Yes, Nelson Mandela ने यहाँ पर मूवमेंट स्टार्ट किया था to establish equal rights for all citizens regarding regardless of races. तो यहाँ, अ, ये करेक्ट ऑप्शन है, बट यहाँ पर जो अपार्थीड की डेफिनेशन, एक्यूरेट डेफिनेशन क्या है वो डिफाइन करना था, ठीक है। तो ऑप्शन होगा बी। क्वेश्चन नंबर 14 है which of the following statements regarding article 39 B of the Indian constitution is correct. तो 39 बी के कंटेस्ट में बोल रहा है कि क्या है कॉन्स्टिट्यूशन में जो मेंशन है, तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा ये कह रहा है कि it emphasizes the distribution of ownership and control of material resources to serve the common good. Correct answer will be C, क्योंकि आर्टिकल 39 बी में जो है वो डिफाइन किया गया है कि यहाँ पर जो प्रॉपर्टी होगी वो डिस्ट्रीब्यू, वो स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि डिस्ट्रीब्यूट करेगा ऑनरशिप और कंट्रोल करेगा मटेरियल रिसोर्सेज को सर्व द कॉमन गुड, ठीक है, लोगों के लिए सर्व करेगा कॉमन गुड, अ, जो कि डिस्ट्रीब्यूशन करेगा, डिस्ट्रीब्यूट करेगा उन रिसोर्सेज को अमंग द सिटीजन्स, ठीक है। और यहाँ पर जो आर्टिकल 39 सी भी है, ठीक है, 39 सी क्या कहता है कि state is a, state has a responsibility to acquire illegal properties और कंसंट्रेशन प्रॉपर्टीज।
या फिर कंसंट्रेशन वेल्थ, कंसंट्रेशन वेल्थ को रोकेगा, ठीक है। स्टेट जो है वो एक्वायर करेगा ताकि वहाँ कंसंट्रेशन जो वेल्थ हो वो वहाँ पर डेवलप ना हो पाए। स्टेटमेंट ए देखते हैं, सॉरी ऑप्शन ए देखते हैं, it mandates the provision of adequate means of livelihood for all citizens. तो यहाँ लिवलीहुड का कॉन्सेप्ट कौन से आर्टिकल में है? Provision of adequate means of livelihood for all citizens. तो यहाँ जो ये कंसेप्ट है ये दिया है कौन सा आर्टिकल? Article 42, मैटरनिटी बेनिफिट्स, ठीक है। और स्टेटमेंट भी है, it directs the state to ensure equal pay for equal work for both men and women. तो ये Article 39 जो वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट है उसमें दिया है, मेंशन है, ठीक है, equal pay for equal work. Option जो ऑप्शन डी है, it guarantees the right to education for all citizens, to all citizens. तो ये दिया है Article 45 of directive principles of state policy, ठीक है। और ये इंडस्ट्री में भी है, equal pay for equal work. तो आर्टिकल 47 जो है यहाँ पर ये मेंशन करता है equal pay for equal work, ठीक है। तो ये यहाँ पर आंसर है, अगर, अ, ना समझ में आए तो आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 है, consider the following statements about petroleum and explosives safety organisation. तो जो पहला स्टेटमेंट है, it is a department formed by the government of India under the department for promotion of industry and internal trade और the ministry of commerce and industry. तो पेट्रोलियम और एक्सप्लोसिव सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फॉर्म किया था, department for promotion of industry and internal trade ने, जो कि आता है ministry of commerce and industry. तो इसके अंडर में आता है, तो yes, ministry of commerce and industry के अंडर में आता है, ठीक है, जो D P I I M, department for promotion of industry and internal trade. और ये जो है ये petroleum and explosive safety organisation, ये बहुत पुरानी बॉडी है जो कि 1898 में फॉर्म की गई थी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर जो है, इसका हेडक्वार्टर है नागपुर में, ठीक है। It has been serving the nation as a nodal agency for regulating safety of hazardous substances such as explosives, compressed gas and petroleum. तो ये भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ नागपुर में है इसका हेडक्वार्टर और ये कंट्रोल करता है जो एक्सप्लोसिव और जो पेट्रोलियम हो उसका इलीगल यूज़ ना हो तो इसे कंट्रोल करता है, ठीक है। तो ऑप्शन will be सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 16 है, consider the following statements about the Competition Commission of India, highest decision making body और हाईएस्ट और क्वाजाई जुडिशियल बॉडी, इसे बोल सकते हैं। स्टेटमेंट फर्स्ट है, it is the chief national competition regulator in India. तो क्या ये है करेक्ट है? यस, करेक्ट है। सेकेंड स्टेटमेंट है, it is a statutory body within the ministry of commerce and industry. तो कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के अंडर में आती है? नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स के अंडर में आती है। ठीक है, ministry of corporates, ministry of corporate के अंडर में ये बॉडी आती है कंपटीशन कमीशन, और हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है in the field of the corporate affairs. ठीक है, तो correct answer will be C हो जाएगा। और जो Competition Commission of India का फाउंडेशन हुआ था, ये बॉडी कब बनी थी? कंपटीशन कमीशन, Competition Act के अंडर बनी थी, जो 2002 की ये एक्ट बना था। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 में है कि the Atacama Desert is renowned for being. Atacama Desert क्या है, क्या शो करता है? तो ये है driest desert on the earth. ठीक है, ड्राइएस्ट डेजर्ट है अर्थ में। वेटेस्ट डेजर्ट कौन सा होगा और कोल्डेस्ट डेजर्ट कौन सा है और हॉटेस्ट डेजर्ट कौन सा है? तो जो हॉटेस्ट डेजर्ट है वो है, आ, ये, आ, जो बोलते हैं ना कि ईरान में है, तो कौन सा है? तो वेटेस्ट जो है वो है सोनोरान। ठीक है, याद रखिएगा सोनोरान ये वेटेस्ट है। ठीक है, कोल्डेस्ट डेजर्ट कौन सा है? वो है अंटार्कटिका। और हॉटेस्ट डेजर्ट कौन सा है? वो है लूट। ठीक है, ये याद रखिएगा। और ड्राइएस्ट डेजर्ट ये जाना जाता है Atacama Desert को। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। What geological feature is characteristic of Atacama Desert? कौन सा जियोलॉजिकल फीचर है जो कैरेक्टरिस्टिक है आटाकामा, सो उसका जियोलॉजिकल फीचर का कैरेक्टरिस्टिक क्या है? उसका कैरेक्टरिस्टिक साल्ट फ्लैट्स हैं, क्योंकि जब यहाँ पर एंडीज माउंटेन है, ये बैरियर है किसका, जैसे यहाँ पर वो ना ओरोग्राफिक जब रेन होती है, जैसे कि यहाँ पर, अ, एल नीनो की कंडीशन नहीं होती है, तो यहाँ ये ड्राइएस्ट डेजर्ट हो जाता है। ठीक है, उसमें बारिश वगैरह नहीं होती है, तो यहाँ पर साल्ट की जो प्रॉब्लम्स है वो बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाती है। ओके, तो ये हमारा आंसर सी हो जाएगा। सैंड ड्यून्स नहीं, सैंड ड्यून्स नहीं बनते हैं इसमें। वॉल्केनोज, वॉल्केनोज भी नहीं आते, वो एंडीज माउंटेन में आते हैं। माउंटेन रेंजेस एंडीज माउंटेन, ठीक है, लेकिन कैरेक्टरिस्टिक क्या सॉल्ट, अ, सो, अ, यहाँ पर शो करता है साल्ट फ्लैट्स को। ओके, जैसे ये हॉस्ट, अ, वेटेस्ट डेजर्ट है सोनोरान कैलिफोर्निया यूएस में है, कोल्डेस्ट डेजर्ट है अंटार्कटिका, और हॉटेस्ट डेजर्ट लूट जो ईरान में है। ठीक है, ये, ये चीज़ याद रखिएगा। और यहाँ साल्ट फ्लैट्स को क्या बोलते हैं? सलार्स भी बोलते हैं। ठीक है, और ड्राइड साल्ट लेक यहाँ पर पाए जाते हैं Atacama Desert में। और ये क्रिएट करते हैं एक सरियल लैंडस्केप को जो ऐड करते हैं जो डेजर्ट से यूनिक एलूर को। ओके, क्वेश्चन नंबर 19 है, Sakshagam Valley के बारे में बात कर रहा है कि सिचुएटेड कहाँ सिचुएटेड है। ये सिचुएटेड है north of the Karakoram watershed, जैसे कि गलवान वैली है, ठीक है, पैंगोंग सो लेक नीचे है, गलवान वैली ऊपर, नुब्रा वैली उसके ऊपर, फिर काराकोरम रेंज उसके ऊपर क्या है, इसके ऊपर है Sakshagam Valley. Sakshagam Valley को यहाँ पर किसके अंडर में है, ये अंडर कंट्रोल कर रहा है कौन, चाइना, ठीक है, चाइना कंट्रोल कर रहा है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान जब 1962 का वार हुआ था इंडिया और चाइना के बीच, तो पाकिस्तान, अ, 1965 में ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का पार्ट था, तो इसे कौन सा, कौन किसे दे दिया था, ये बोल दिया था कि ये सॉवरेन, अ, जो लैंड है ये चाइना के लिए है, ठीक है। तो चाइना को जो Sakshagam Valley पार्ट है वो दे दिया था पाकिस्तान ने, ठीक है, जो कि ये, अ, इंडिया क्लेम करता है कि पाकिस्तान का, अ, सॉरी ये कश्मीर का पार्ट है। क्वेश्चन नंबर 20 है, कंसिडर the following statement. तो, तो स्टेटमेंट फर्स्ट क्या है, the Supreme Court in the case of Indira Gandhi versus Indira Gandhi versus Raj Narayan recognise that free and fair elections are a part of the basic structure of the constitution of India and any laws और policies that would violate this principle could be struck down. तो सुप्रीम कोर्ट, अ, कौन से केस में इंदिरा गांधी वर्सेस राज नारायण ये रिकॉग्नाइज किया था, 1974 का एक 1975 का ये केस था, ठीक है। और यहाँ बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट क्या आया, कब आया, 1973 में, under the Kesavananda Bharati case, ठीक है। तो इस केस में क्या बोला गया कि free and fair, fair elections जो होंगे वो एक पार्ट है basic structure of the constitution के, और कोई भी लॉ या पॉलिसीज़ अगर ऑब्स्ट्रक्ट करती है या फिर वायलेट करती है इस प्रिंसिपल को, तो वो नल एंड वाइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो this option, this statement will be absolutely correct, ठीक है। सेकेंड, सेकेंड स्टेटमेंट है, अ 5 जज constitution bench in 2006 in the case of Kuldip Nayar versus Union of India held that the right to vote is a pure and simple a statutory right. तो क्या ये है, ये भी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो राइट टू, अ, वोट है, ठीक है, जैसे प्रिजनर्स होते हैं तो उनके लिए राइट टू वोट, जैसे यहाँ पर अभी इसी एग्जाम्पल में आया था, इसी के लिए आया है कि जो राइट टू वोट है वो प्रिजनर को नहीं मिलेगा, ठीक है। बट यहाँ जो इलेक्शन है वो कंडक्ट कर सकते हैं, राइट टू वोट यहाँ पर नहीं होता है, क्योंकि राइट टू वोट एक, अ, not a fundamental right, ये एक स्टैट्यूटरी राइट है और इसे किसी भी टाइम रिपील किया जा सकता है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन, ऑप्शन होगा, ऑप्शन will be सी, ठीक है।
तो ये चीज़ याद रखिए। ये नुब्रा वैली है, यहाँ पर सॉरी यहाँ पर Sakshagam Valley है, ये याद रखिएगा, ये है, ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंडर में आता है जो कि चाइना को दे दिया, ठीक है। ये अक्साई चिन है और ये लेक्स हैं, ठीक है, पैंगोंग सो, ठीक है, गलवान, यहाँ पर ये है, सॉरी ये पैंगोंग सो है, ठीक है, ये ऊपर है गलवान और यहाँ पर है काराकोरम रेंज, ये है, ठीक है। और यहीं पर क्या है, यहीं पर है कैस्पियन सागर, सॉरी कैस्पियन सागर नहीं, आ, क्या बोलते हैं उसे, एक सी है, ठीक है। तो देख लीजिए, मुझे उसका नाम नहीं याद आ रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी बी ट्वेंटी का। ट्वेंटी वन जो है क्वेश्चन है, the National Green Hydrogen Mission aims to avert nearly fifty M M T million metric ton of greenhouse gas emissions annually by 2030. Which of the following sectors is not a key focus area of the mission? तो कौन सा focus area of the mission नहीं होगा, ये होगा एग्रीकल्चर, क्योंकि एग्रीकल्चर जो है वो सारे किस पर डिपेंड होते हैं, सारे सेक्टर एग्रीकल्चर पर ही डिपेंड होते हैं। एग्रीकल्चर नहीं होगा तो यहाँ लोग सर्वाइव नहीं कर पाएँगे, ठीक है। तो एग्रीकल्चर के लिए National Green Hydrogen Mission का aim 50 million metric ton green house gas emissions को यहाँ पर अवर्ट करना है, ख़त्म करना है या फिर कैप्चर करना है 2030 तक। तो कि फोकस एरिया कहाँ पर नहीं है, एग्रीकल्चर पर। ये स्टील, शिपिंग और मोबिलिटी के लिए National Green Hydrogen Mission चलाया गया था। क्वेश्चन नंबर 22 है, which of the following is not an example of non kinetic warfare. यहाँ पर नॉन काइनेटिक और काइनेटिक वारफेयर अभी मैं आपको बताता हूँ क्या होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर होगा bombing a military installation to destroy communication infrastructure, ठीक है। तो option B will be the right answer, यहाँ भी option B will be the right answer. जो काइनेटिक वारफेयर होते हैं वो क्या होते हैं, नॉन काइनेटिक वारफेयर जो होते हैं वो क्या होते हैं कि यहाँ पर, अ, फेस टू फेस नहीं लड़ाई करते, जैसे कि साइबर अटैक है वो नेशंस के पावर ग्रिड को वहाँ पर डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, डिसइंफॉर्मेशन को, अ, यहाँ पर स्प्रेड कर सकते हैं, जैसे र्यूमर्स स्प्रेड करते हैं, ठीक है, इलेक्शंस के टाइम। तो इस चीज़ को म-, जो पब्लिक की ओपिनियन है वो मैनिपुलेट किया जा सकता है, ओके। और जो सैटेलाइट्स हैं, कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं, वो कंट्री के डिफेंस सिस्टम को डिसरप्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ग्राउंड रियलिटी, जो फेस टू फेस वारफेयर लड़े जाते हैं, मिलिट्री वारफेयर, तो ये यहाँ पर bombing a military installation to destroy communication infrastructure यही हो सकता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका राइट ऑप्शन बी, ठीक है। जो काइनेटिक होते हैं वो ये होते हैं। नॉन काइनेटिक क्या हो जाएंगे, वो जैसे cyber attack, spreading disinformation, jamming, communication satellites, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, consider the following statements about haemodialysis machines. Haemodialysis, uh, statement पहला है, haemodialysis machines are use to treat patients with heart failure by filtering excess fluids from the lungs. तो क्या हार्ट फेलियर के लिए होता है? नहीं, हार्ट फेलियर के लिए ये नहीं होता है। ये होता है किसके लिए? किडनी फेलियर के लिए, ठीक है। तो किडनी फेलियर के लिए होता है, अरे सॉरी, किडनी फेलियर के लिए होता है, ओके। और यहाँ जो स्टेटमेंट सेकंड है, हेमोडिलिटिक haemodialysis machines function by directly removing toxins from the blood without any need for external fluid exchange. तो क्या ये करेक्ट है? नहीं, any need for external fluid exchange ये इनकरेक्ट हो जाएगा। The dialyser in an dialyser in an haemolytic haemodialysis machine functions by directly filtering blood without any interaction with dialyse, di, uh, dialysate fluid. तो क्या ऐसा हो सकता है? नहीं, ये भी पॉसिबल नहीं हो सकता। तो option D will be the right answer, ठीक है। हेमोडायलिसिस मशीन जो होती है वो होती है जो ब्लड होता है, ब्लड, अ, उसे मीन्स के सर्कुलेट करने में काफ़ी, अ, हेल्पफुल होती है। और ये किडनी फेलियर जो किडनी के लिए होता है कि किडनी फेल ना हो जाए, उसे लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव कर सके या फिर उन्हें जल्दी रिप्लेस अगर नहीं करना है तो उसे जो है, अ, फ्लूइड को निकालना पड़ता है, ठीक है। जो लंग से फ्लूइड होते हैं उसे निकालना पड़ता है, फिल्टर करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इसका ये कंसेप्ट है, हेमो-, हेमोडायलिसिस मशीन जो है इसके लिए वर्क की जाती है। क्वेश्चन नंबर 24 है, which of the following materials poses the highest risk of silicosis for workers due to its silica content. तो कौन सा होगा? यहाँ पर होगा आर्टिफिशियल स्टोन। देखो यहाँ पर जो मार्बल है, ग्रेनाइट है, लाइम स्टोन है, मार्बल, ग्रेनाइट, लाइम स्टोन, ठीक है। तो इनके जो है ये सिलिका जो कंटेंट है वो बहुत कम होता है। जैसे मार्बल में देखें तो ऑलमोस्ट हार्डली 3% होता है। लाइम स्टोन में जो होता है वो, आ, ये समझिए कि 30% होता है, और ग्रेनाइट में मान लीजिए कि 20% होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आर्टिफिशियल स्टोन है, यहाँ पर जो सिलिका की, अ, कंटेंट है ये मोर देन 80% होता है, या फिर कहें कि मोर देन 90% भी होता है, ठीक है। तो ये जो है, अ, सिलिका कंटेंट कैसे हार्मफुल होता है, वर्कर जब काम करते हैं ना, जब मान लो कि कोई एक स्टोन है उसे कट करते हैं, ठीक है, कट करते हैं तो उसका जो, अ, पार्टिकल्स हैं वो इन जब इनहेल करते हैं वर्कर्स तो उनके इनहेलिंग के थ्रू वो उनके लंग्स में चले जाते हैं, तो उनके लंग्स को डैमेज कर सकते हैं। तो उस जो, अ, मीन्स उस डिसीज़, कौन सा डिसीज हो, हो सकती है, सिलिको, अ, Silicosis, Silicosis disease हो सकती है, ठीक है। तो ये काफ़ी हार्मफुल डिसीज़ है, उनकी डेथ भी हो सकती है, ठीक है। तो इसका ये, अ, कॉन्सेप्ट था आर्टिफिशियल स्टोन के द्वारा ये जो है सिलिका कंटेंट के, अ, कारण वर्कर्स की जो Silicosis disease है वो हो जाती है, हाई, हाईएस्ट रिस्क से ये मतलब ग्रसित रहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 है, India recently provided haemodialysis machines to which of the following countries under the forum for India-Pacific Island Cooperation. तो ये कौन सा है, पापुआ न्यू गिनी, क्योंकि यहाँ पर जो है हेमोडायलिसिस जो मशीन है इंडिया ने गिफ्ट किया है पापुआ न्यू गिनी को for their, uh, population, uh, medical health, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26 है, the primary objective of the Karmayogi Saptah initiative launched in October 2024। Karmayogi Saptah initiative launch किया गया था अक्टूबर इसी मंथ 2024 को। इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? तो यहाँ जो राइट आंसर होगा वो होगा promote individual and organisational capacity building for civil servant through competency linked learning, ठीक है। तो ये होगा। जो बी ऑप्शन है provide financial incentives to civil servants for completing training programs, नहीं ये नहीं होगा। Introduce a new pension scheme for retired civil services, नहीं। Enhance digital governance and automation for, uh, citizen services, नहीं ये तो बिल्कुल से, uh, अपोजिट है, ठीक है। सिटीजन के लिए नहीं, जो सिविल सर्वेंट होते हैं उनके लिए स्कीम, uh, ये यहाँ पर इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है for the individual and organisational capacity building के लिए, ठीक है। और यहाँ इनके कॉम्पिटेंसी को बिल्ड करने के लिए यहाँ पर इनिशिएटिव चलाया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27 है, consider the following statements regarding Kerala's E, E cube Hindi language lab. E cube Hindi language lab जो केरला में, अ, लॉन्च की गई है उसके कंटेक्स्ट में बात कर रहा है। तो स्टेटमेंट पहला है, the lab is designed for students in classes 5 to 7 and provides game based learning for the Hindi language. तो ऑप्शन जो स्टेटमेंट होगा वो करेक्ट हो जाएगा। स्टेटमेंट 2 है, the software is developed using proprietary technology ensuring premium tools for student. तो क्या प्रोप्राइटरी, अ, जो टेक्नोलॉजी होगी यहाँ पर यूज किया जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पर गलत, ठीक है, रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो सॉफ्टवेयर होगा वो डेवलप किया जाएगा Free of cost, not premium, ठीक है, यहाँ पर प्रीमियम, प्रीमियम नहीं होगा, अगर प्रीमियम होगा तो स्टूडेंट के यहाँ पर ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे, ठीक है। जो स्टेटमेंट थर्ड है, the programme lacks monitoring mechanism, lacks monitoring mechanism की बात कर रहा है, allowing students to learn independently without teacher feedback. क्या टीचर जब फीडबैक देंगे नहीं देंगे तो वहाँ पर क्या इंटरेस्ट लेंगे जहाँ पर हिंदी लैंग्वेज नहीं चलती है, तो ये भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा, ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Option C will be the right answer क्योंकि statement 1 is correct. Question number 28 है, the forum for India-Pacific Islands Cooperation was established primarily to, primarily establish किया गया था India-Pacific Island Cooperation किसके लिए? तो यहाँ पर option, option D will be the right answer, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जैसे पहला ऑप्शन देखते हैं, provide financial assistance to Middle East countries, यहाँ पर India-Pacific आइलैंड की बात किया जा रहा है तो मिडिल ईस्ट कैसे आएगा, यहाँ पर ये ऑप्शन रॉन्ग हो जाएगा। Promote free trade agreements between India and Pacific island countries, यहाँ पर इकोनॉमी के बारे में क्यों बात करेगा जब कॉपरेशन के बारे में बात कर रहा है तो, ठीक है, ये भी रॉन्ग हो जाएगा। Develop military alliances, develop military ये तो डायरेक्टली रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है, तो option D will be the right answer. Okay, question number 29 है, which of the following is not an objective. मैं जूम कर देता हूँ, ठीक है, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही होगी तो। Which of the following is not an objective of the National Green Hydrogen Mission, कौन सा objective National Green Hydrogen Mission के कंटेक्स्ट में नहीं आता, ठीक है, तो ये होगा promoting fuel, uh, fossil fuel based hydrogen production and export. तो यहाँ पर फॉसिल फ्यूल, फॉसिल फ्यूल बेस्ड नहीं होगा, ये रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। इसके out of the fossil fuel इसको डी, आ, डीफोसिलाइज्ड जो फ्यूल मटेरियल है उसे मीन्स कि यहाँ पर जो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन इसकी रिन्यूएबल एनर्जी बेस्ड जो, अ, मिशन होगा वो यहाँ पर प्रोडक्शन होगा green National Green Hydrogen Mission के तहत जो ग्रीन हाइड्रोजन होगी, ठीक है। बी इस ऑप्शन है कि fostering डिमा-, अ, decarbonisation across key industries like steel and mobility, ठीक है। और एक इस, एक थी, कौन सी थी वो बताइए कमेंट बॉक्स में। सी जो है इस्टेब्लिशिंग इंडिया, ये पॉजिटिव है, ठीक है, इसका national mission, National Green Hydrogen Mission का पार्ट है। Establishing India as a global hub for green hydrogen production, utilization and export, ये भी इसका एक ऑब्जेक्टिव है। Pilot projects for green hydrogen usage in the steel sector, ये भी इसका क्या है, ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो तीनों करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो इनकरेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी है, match the following methods of non kinetic warfare with their respective descriptions. तो यहाँ पर कौन सा होगा? Cyber war, cyber warfare, disinformation और प्रोपेगेंडा। तो ये किसका होगा? ये होगा attacking critical infrastructure such as power grids और फाइनेंशियल सिस्टम्स। तो ए का जो होगा वो टू हो जाएगा। टू है इकोनॉमिक वारफेयर। इकोनॉमिक वारफेयर किसके कंटेक्स्ट में बात कर रहा है? Economic warfare disrupting a country's economy by targeting financial systems और ट्रेड। तो बी का हो जाएगा ये थ्री, ठीक है। और था जो सी है हमारा, सी कौन सा हो जाएगा? साइकोलॉजिकल वारफेयर। तो साइकोलॉजिकल वारफेयर किस में हो जाएगा? Jamming communication, uh, networks to disrupt enemy operations, ठीक है। और जो हमारा डी है वो किससे हो जाएगा? Information warfare, it is related to manipulating public opinion through disinformation और प्रोपेगेंडा। तो option C will be the right answer, ठीक है, ये देख लीजिएगा। क्वेश्चन थर्टी वन है, consider the following countries Ethiopia, Egypt, Libya, Chad, Yemen. How many of the above countries share border with Sudan? ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा होगा? देखो यहाँ पर ये है, यहाँ पर रेड सी है, ये है नीचे यमन, ठीक है, यमन तो टच नहीं करेगा, ठीक है। ये इजिप्ट है, इजिप्ट यहाँ पर ये है इजिप्ट, ठीक है, इसके नीचे है इथियोपिया, ये है यहाँ पर इरित-, इरित्रिया, ठीक है, इरित्रिया भी नहीं है तो ये इसे टच नहीं करता। ये है यहाँ पर सूडान है, ठीक है, इधर चड है, लीबिया, ये लीबिया, इधर चड, ठीक है, और ये यहाँ पर इथियोपिया, तो इथियोपिया है, यस इथियोपिया है, यहाँ पर इथियोपिया है, ठीक है। चड है, ये यहाँ पर चड, तो चड भी है, ठीक है। लीबिया यहाँ पर है तो लीबिया भी है, इजिप्ट यहाँ पर है तो इजिप्ट भी है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option C will be the right answer. Okay, अभी मैप में दिखाऊंगा, मैप भी आप देख सकते हैं। Consider the following statements regarding the declare, uh, declaring the election of a member of parliament as null and void. कौन नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के इलेक्शन को? स्टेटमेंट फर्स्ट है, according to RPA 1951 only the Supreme Court, only the Supreme Court can declare an election of a member of parliament void on grounds of corrupt practices और फेलिंग टू डिक्लेयर इलेक्शन एक्सपेंसेस। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट नहीं है, हाई कोर्ट डिक्लेयर कर सकता है नल एंड वॉइड। और कोई भी पर्सन डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकता है अपने पिटीशन को कि इलेक्शन में कुछ भी, अ, मीन्स कि फ्रॉड हुआ या फिर वहाँ पर पिटीशन फाइल कर सकता है अगेंस्ट इलेक्शन, ठीक है। तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा।
स्टेटमेंट सेकेंड है, the aggrieved, aggrieved person can not appeal against the order of the court and the matter has to be settled by the election commission. तो मैं पहले ही बता दिया, यहाँ पर जो है अपील कर सकता है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है, कोई भी पर्सन। तो इनकरेक्ट पूछ रखा है, incorrect option C will be the right answer. Okay, तो ये चीज़ याद रखिएगा, ये यहाँ पर है, देख लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 33 है, the blue line is the demarcation line that separates which of the following countries. तो ब्लू लाइन किसके किसके बीच में है? तो ये है लेबनान और इसराइल, ठीक है। इसराइल और लेबनान जब यहाँ पर बाउंड्री, जैसे साउथ लेबनान है 1967 में जब वार हुआ, तो इसके बाद जो है इसराइल जो साउथ, अ, लेबनान में यहाँ पर इसके ट्रूप्स जो है वो यहाँ पर डिमार्केट हो गए, ठीक है। यहाँ पर डिमार्केट जैसे हो गए तो यहाँ एक ब्लू लाइन को क्रिएट किया गया कि यहाँ पर इसकी लाइन जो है बॉर्डर लाइन है क्या, ब्लू लाइन, किसके किसके, लेबनान और इसराइल के बीच में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 34 है, consider the following statements regarding Phanigiri artifacts. Phanigiri artifacts के बारे में बात कर रहा है, तो फानीगिरी फर्स्ट स्टेटमेंट है, Phanigiri often refer to as the hillock of snakehood, ठीक है, इसका मतलब ये है एक स्मॉल विलेज है जो कि लोकेटेड है एमपी में, ये लोकेटेड एमपी में नहीं है, लोकेटेड है इन हैदराबाद तेलंगाना, ठीक है। तो स्टेटमेंट 1 जो होगा वो इनकरेक्ट हो जाएगा। सेकेंड स्टेटमेंट है, Phanigiri provides evidence of the deification of Buddha and a transition towards canonization and ritual in Buddhist practices. तो ये बुद्धा के ही यहाँ पर एविडेंसेस यहाँ पर डेफिकेशन मिलता है, ठीक है। तो ऑप्शन जो स्टेटमेंट सेकेंड हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा, correct answer will be B, correct जो ऑप्शन होगा वो बी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 है, consider the following statements regarding India Middle East Europe economic corridor. तो I M E, I M E C के बारे में बात कर रहा है। स्टेटमेंट 1 है, it is a proposed multi modal transportation network that would connect India to Europe via the Middle East. तो मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है जो कनेक्ट करता है इंडिया से Europe via the Middle East, मतलब पहले यूरोप में जाता है, ठीक है, उसके बाद जो है यहाँ पर पर्शियन गल्फ, उसके बाद यूएई, ठीक है, सऊदी अरेबिया, देन इसराइल, ठीक है, इसराइल से होते हुए यहाँ पर यूरोप चला जाता है, इटली वगैरह मिलके, ठीक है। तो I M E C कहाँ बनाई, कब बनाई गई थी? जब जी ट्वेंटी के प्रेसिडेंट इंडिया में हो रहा था, यहाँ पर अनाउंस किया था कौन, जो यूएस थी, यूएस इंडिया ये सब मिलके मेरे, ए, I M E C को अनाउंस किया था। It has gained support from World Bank. तो क्या सपोर्ट वर्ल्ड बैंक से मिलता है? यस, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। पहला statement correct, second correct. Third statement पढ़ते हैं, it will be the longest transportation corridor in the world. क्या ये लॉन्गेस्ट ट्रांसपोर्टेशन कॉरिडोर है? नहीं। यहाँ पर जो इंटरनेशनल International north, north south transport corridor है जो इंडिया और रसिया के बीच बना हुआ है, ये लॉन्गेस्ट है वर्ल्ड में, ठीक है। तो option B will be the right answer, यहाँ B will be the right answer होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 36 है, which country in the Middle East shares borders with the most seas and water bodies. कौन सा कंट्री है? तो ये है यहाँ पर टर्की, ठीक है। टर्की में ऊपर ब्लैक सी देख सकते हैं, इतनी लॉन्गेस्ट बॉर्डर है। और जो पार्ट है टर्की का, ये कुछ पार्ट यूरोप में भी आता है, जैसे बोलते हैं कॉन्स्टेंटिनोपल पहले इसकी कैपिटल थी, ठीक है। और यहाँ पर जो मेडिटेरेनियन सी या फिर एजियन सी की बात करें और मेडिटेरेनियन सी, तो टर्की को लॉन्गेस्ट बॉर्डर शेयर करते हैं। ओके, तो ये चीज़ याद रखिएगा। आ, ये यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, IMEC और टर्की के बारे में। और इन सीज को भी याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे कैस्पियन सी यहाँ पर टर्की को नहीं टच करता, ब्लैक सी है और यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी है, ये रेड सी है और यहाँ पर अरेबियन सी, ये पर्शियन गल्फ। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ज्योग्राफी है टर्की की। क्वेश्चन नंबर 37 है, match the following rare diseases with their corresponding types. Rare diseases कौन कौन सी? थैलासेमिया, थैलासेमिया ये मैच करता है genetic disorder affecting oxygen transport in the blood, ठीक है, तो ये जो है करेक्ट हो जाएगा, 1 का ए हो जाएगा। Second, acquired aplastic anaemia condition where the bone marrow fails to produce blood cells, तो यहाँ बी ऑप्शन हो जाएगा। और जो थर्ड है पेडियाट्रिक कार्डियो मायोपैथी मसल्स, यहाँ पर disease affecting the muscles of the heart, तो ये भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो option A will be the right answer. यहाँ जो थैलासेमिया की प्रॉब्लम्स है, ये क्या होता है कि एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जो अफेक्ट करता है कि जो ट्रांसपोर्ट इन द ब्लड, ठीक है, ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है उसको यहाँ पर रोक देता है, ठीक है। और ब्लड क्लॉटिंग यहाँ पर बनना मीन्स जब बनता है तो यहाँ बनने नहीं देता सेल्स में। जो एक्वायर्ड अप्लास्टिक जो अनीमिया है, अनीमिया के कारण क्या होता है, यहाँ पर सिकल सेल डिसीज़ भी हो सकती है, जैसे ना ये सिकल सेल, और यहाँ ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं क्या, ब्लड क्लॉटिंग को, और यहाँ पर प्रेशर जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो भी यहाँ पर रोक देते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए। क्वेश्चन नंबर 38 है, consider the following statements about the difference between broadband and broadcast. Broadband और ब्रॉडकास्ट के कंटेक्स्ट में बात कर रहा है, तो यहाँ पर ऑप्शन, अ, स्टेटमेंट फर्स्ट है, broadband provides high speed internet access and allows for two way communication. देखो यहाँ पर जो एक तरफ ब्रॉडबैंड और एक तरफ ब्रॉडकास्ट, ये क्या है, ये टू वे डायमेंशनल है, ठीक है, और ये ब्रॉडकास्ट क्या है, वन वे डायमेंशनल, ठीक है, ये चीज़ है। और ये ब्रॉड जो बैंड है ये यहाँ पर किसी भी नेटवर्क में चलाया जा सकता है, ठीक है। और, अ, यहाँ पर जो ट्रांसमिटिंग कंटेंट है, जैसे, अ, ब्रॉडकास्ट में क्या होता है कि जैसे टीवी और रेडियो में ये सिग्नल दौड़ते हैं, ठीक है, रन किए जाते हैं। और जो ब्रॉडकास्ट है ये सॉरी ब्रॉड जो ब्रॉडबैंड है, जैसे यहाँ पर वॉइस रिकॉर्डिंग किया जाता है, वीडियो रिकॉर्डिंग किया जाता है, ठीक है, और यहाँ पर टॉकिंग, अ, विद ईच अदर। और सबसे बड़ी बात क्या है कि ब्रॉडकास्टिंग और ब्रॉडबैंड में एक डिफरेंस ये होता है कि यहाँ पर जो है, अ, मैसेज को रिसीव किया जा सकता है, फीडबैक पाया जा सकता है ब्रॉडबैंड के थ्रू। यहाँ पर जो रिसीवर है, ठीक है, ट्रांसमीटर जो है वो रिसीव कर सकता है इंफॉर्मेशन को, मैसेज को, कि उसका फीडबैक कैसा रहा, ठीक है। जब लेकिन ब्रॉडकास्ट जो होते हैं, जैसे टीवी शो होते हैं, यहाँ पर रेडियो सिग्नल्स होते हैं, वो रिसीवर के पास जाते हैं, बट रिसीवर क्या कर सकता है, यहाँ पर अपना फीडबैक नहीं दे सकता। तो ये डिफरेंसेस हैं। तो चलो अब देखते हैं क्वेश्चन, अ, जो स्टेटमेंट्स हैं। पहला स्टेटमेंट है broadband provides high speed internet access and allows for two way communication, तो करेक्ट हो जाएगा, टू वे प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो statement first will be correct. Broadcast is primarily used for transmitting, transmitting content like TV and radio signals to a large audience. Yes, correct. Both broadband and broadcast enable real time two-way communication for multimedia content. ये टू वे कम्युनिकेशन नहीं है, ये ब्रॉडबैंड टू वे है और ब्रॉडकास्ट मैंने बताया वन वे है। तो करेक्ट पूछ रखा है, तो option B will be the right answer, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 39 है, consider the following statements about superconductors and their applications. Superconductors के बारे में बात कर रहा है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट है superconductors are primarily used in MRI machines due to their ability to carry large currents without resistance. क्या ये करेक्ट है? यस, एमआरआई में यूज किया जाता है। Superconductors are widely used in electrical grids. क्या इलेक्ट्रिकल ग्रिड में, अ, सुपर कंडक्टर यूज किया जाता है? तो ये हो जाएगा incorrect. Energy, uh, for efficient energy transmission without losses. क्या लॉसेस हो सकते नहीं होते हैं? तो लॉसेस होते हैं, क्योंकि ये बहुत जो सुपर कंडक्टिविटी का, अ, यहाँ पर रिएक्शन होता है या फिर जो वर्क होता है ये बहुत ज़्यादा वेरी, अ, माइनस टेम्परेचर में होता है, जैसे 196, ऑलमोस्ट 196 पर वर्क करता है, ठीक है। लेकिन यहाँ इलेक्ट्रिक, अ, ग्रिड के लिए क्या होता है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, इसलिए यहाँ पर वर्क नहीं करता। तो ऑप्शन जो, अ, स्टेटमेंट सेकंड है वो रॉन्ग हो जाएगा।
ओके, स्टेटमेंट थ्री है high temperature superconductors require temperatures below minus hundred degree Celsius to function optimally. ठीक है, वहाँ माइनस वन नाइन्टी सिक्स, हंड्रेड चाहिए, बट यहाँ पर ये भी फंक्शन करता है माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस के नीचे। ठीक है, तो ये करेक्ट हो जाएगा। Superconductors can be used in magnetic levitation trains, maglev जो चाइना में चलती है अभी। ठीक है, फ्रिक्शनलेस बनाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन को, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। तो option C will be the right answer. Okay, question number forty है, consider the following statements about the launch of C cares portal. तो कौन सा, कौन लॉन्च किया सी केयर्स पोर्टल को? The portal was inaugurated by the ministry of coal mines and parliamentary affairs. Option, uh, statement will be correct, क्योंकि ये लॉन्च किया था minister of coal mines and parliamentary affairs ने। सेकेंड स्टेटमेंट है the portal is developed by the national informatics centre. क्या नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने इसे लॉन्च किया? नहीं, ये रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड स्टेटमेंट क्या है? It aims to increase efficiency in the management of provident fund and pension schemes for coal sector workers. Yes, ये करेक्ट हो जाएगा। तो क्या कौन कौन से करेक्ट हो जाएंगे? One and three statement, option A will be the right answer. ठीक है, यहाँ पर जो ये देख सकते हैं जो सी केयर्स है पोर्टल, वो इनाग्रेट किया गया था minister of union minister of coal mines and parliamentary affairs, और ये डिजाइन किया गया है टू इम्प्रूव करने के लिए efficiency of managing provident fund and pension claims for coal sector workers. Portal को डेवलप किया किसने? सी डैक ने, ना कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स ने। सी डैक का फुल फॉर्म क्या होता है? Centre for development of advanced computing. ठीक है, ये जो है हाईएस्ट जो एक टेक्निकल बॉडी है जो डेवलप करती है एडवांस कंप्यूटिंग को। इसके द्वारा ही कौन सा ऑपरेट किया जा, क्या ऑपरेट किया जाता है? जो, अ, जो, अ, क्वांटम कंप्यूटर हैं इसी के द्वारा ऑपरेट किए जाते हैं सी डैक के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41 है with reference to the protection of children from sexual offences act 2012 consider the following statement. तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है? It provides a legal framework for the protection of children from sexual offences. तो यस, ये करेक्ट हो जाएगा। Right to confront the accused is a right guaranteed to a child victim under the POCSO act. क्या ये राइट टू कन्फ्रंट है कि एक्यूज के सामने जो उसको मतलब, अ, विक्टिम है, ठीक है, चाइल्ड है, चाइल्ड विक्टिम है, उसे क्या जो, अ, एक्यूज है उसके सामने लाया जाएगा? नहीं, उसकी प्राइवेसी होगी। जैसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, उसका स्टेटमेंट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू लिया जाएगा, या फिर उसके जो वहाँ पर चाइल्ड की जो प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, उसके वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए उसे प्राइवेसी रखी जाएगी उसकी, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, जो चाइल्ड है उसे ऑब्स्ट्रक्ट किया जा सकता है, उसे हार्मफुल पहुँचा जा सकता है, या उसकी और जैसे कि वो पहुँच ना पाए, उसके राइट्स ना मिले, इसके लिए एक्यूज्ड कुछ भी कर सकता है, तो ये गलत हो जाएगा, ये राइट नहीं मिलेगा कन्फ्रंट करने के लिए एक्यूज्ड को विद जो चाइल्ड विक्टिम है, ठीक है। और जो POCSO ACT चाइल्ड विक्टिम कौन माना जाएगा, जो एटीन ईयर से कम होंगे उन्हें चाइल्ड की कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है, और वो ये POCSO ACT के अंदर में ये आते हैं। Under the act any person below the age of eighteen years is considered a child. Yes, मैंने बता दिया एटीन ईयर के नीचे जो है चाइल्ड माना जाएगा, ठीक है। तो option one, sorry statement one और statement three will be the correct, so option second will be the right incorrect, so option B will be the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, certain techniques are used in food processing and preservation to ensure that food is frozen quickly. मतलब ये कह रहा है कि आ, कुछ टेक्निक्स होती हैं जो यूज़ की जाती हैं Food processing में और प्रिजर्व करने के लिए, उन्हें सेफ बना रहने रखने के लिए इंश्योर किया जाता है कि फूड को फ्रोजन किया जाए क्विकली, जल्दी फ्रोजन हो सके, जहाँ क्या हो रिटेन कर सकते सके वो क्वालिटी को, मतलब फ्रोजन हो गया हो गई, ठीक है, कोई भी चीज़ फ्रोजन हो, हो गई और वो अपनी जो उसकी क्वालिटी है वो भी रिटेन हो जाए। तो ऐसा कौन सा यूटिलाइज मटेरियल है जो क्विक फ्रीज करता है Food processing में ये वर्क करता है, तो वो कौन सा हो जाएगा, लिक्विड नाइट्रोजन, ठीक है। यहाँ पर लिक्विड ऑक्सीजन जो होती है वो हार्मफुल पहुँचाती है। ऑक्सीजन देखिए हमारे लिए इसेंशियल है, बट हमारे लिए काफ़ी हार्मफुल भी है, जो हमारे अंदर फ्री रेडिकल्स को जनरेट करती है, और फ्री रेडिकल्स कभी पॉजिटिव भी होते हैं और कभी निगेटिव भी होते हैं। निगेटिव होने की वजह से यहाँ पर लीथल वगैरह, लीथल की कंडीशन बन जाती है, जिससे इंसान की डेथ भी हो सकती है फ्री रेडिकल्स के हेल्प से, ठीक है। लिक्विड कार्बन डाइऑक्साइड ये भी नहीं होगा, लिक्विड हीलियम ये भी नहीं होगा, क्योंकि डबल यहाँ पर इसके मास नंबर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, which one of the following is the primary purpose of standard essential patents in the technology industry. Purpose क्या है, primary purpose standard essential patents, तो ये होगा option C will be the right answer. Ensure interoperability and standardization across different technological platforms. Statement option first को पढ़ लेते हैं। ए ऑप्शन को increase the cost of technological, क्या ऐसा है? तो नहीं, इसका ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, पर्पज नहीं होगा, क्योंकि ये निगेटिविटी दिखा रहा है, ठीक है। प्रोटेक्ट करना है intellectual property of minor technological component positive है, बट यहाँ पर इसका फीचर प्राइमरी पर्पज नहीं होगा, पर्पज है बट प्राइमरी पर्पज नहीं है। Restrict the entry of new, ये भी निगेटिव है, तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44 है, which one of the following was the first state to introduce menstrual leave for women. तो कौन सा menstrual leave for women के लिए, अ, फर्स्ट स्टेट कौन बनाया था? वो था बिहार, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन जो होगा वो बिहार है। 1984 में, 1985 या फिर 1986 में उस समय जो Chief Minister थे वो under the leadership of Bihar Chief Minister mister, अ, कौन थे? लालू प्रसाद यादव। उनके, अ, जो लीडरशिप में ये मैटरनिटी बेनिफिट्स जो menstrual leave है, मैटरनिटी नहीं menstrual leave है वुमेन के लिए, ये यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स या फिर, अ, sorry with reference to the Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, consider the following statements. कौन सा, अ, स्टेटमेंट फर्स्ट देखते हैं कि स्कीम का जो एम है प्रोवाइड करने के लिए हेल्थ इंश्योरेंस को और, अ, कवरेज, हेल्थ इंश्योरेंस कवरेज को प्रोवाइड करना है to the economically weaker sections of the society, ensuring access to quality health care services. तो ये करेक्ट है, यस करेक्ट हो जाएगा। Preventive health checkups and vaccinations are covered under the Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. तो क्या हेल्थ चेकअप और वैक्सीनेशन के लिए बनाया गया था ये? नहीं, यहाँ पर जो है केवल और केवल किसके लिए, जो सेकेंडरी और टर्सरी हेल्थ केयर हैं, सेकेंडरी और टर्सरी हेल्थ केयर हैं, उनके लिए ये बॉडी बनाई गई थी, ये मतलब प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना लॉन्च की गई थी, ठीक है, ना कि यहाँ हेल्थ चेकअप्स और वैक्सीनेशन के लिए, ठीक है, ये याद रखिएगा सेकेंडरी और टर्सरी के लिए। There are no caps on family size, age और number of members in a family, तो this will be also correct, ठीक है। तो first option correct, third option correct, second will be wrong. Fourth option है it aligns with the sustainable development goals by promoting good health and wellbeing, which is the sustainable development goal number 3। मतलब कौन सा है, no poverty, zero, no poverty first, zero hunger second, no poverty zero hunger, good health and wellbeing, तो गोल नंबर थर्ड है यहाँ पर, तो ये भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन, ऑप्शन कौन सा होगा, option C will be the right answer, क्योंकि जो ऑप्शन, अ, स्टेटमेंट सेकंड है वो इनकरेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं, consider the following.
Medical equipment sterilization, food industry, agriculture, household electrical appliances. In how many of the above areas ethylene oxide is used? Ethylene oxide कहाँ पर यूज की जाती है? ये एथाइलिन ऑक्साइड, ये चीज़ याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एथाइलिन ऑक्साइड जो होती है वो कहाँ यूज किया जाती है? जहाँ पर कोई चीज़, किसी भी चीज़ को स्टेरिल बना देना, मतलब कि स्टेरिल बना देना मतलब क्या है कि किसी भी चीज़ को, जैसे मान लीजिए एग्रीकल्चर है, वहाँ पेस्ट को रोकने के लिए क्या करते हैं, आ, पेस्ट अटैक होते हैं ना, पेस्ट को रोकने के लिए यहाँ पर केमिकल्स का यूज किए जाते हैं। फूड इंडस्ट्री में फूड को, फूड को प्रिजर्व करने के लिए यहाँ पर नाइट्रोजन जो, आ, यहाँ नाइट्रोजन की जो, अवेलेबिलिटी, यहाँ नाइट्रोजन ऑक्साइड की यहाँ पर यूज किया जाता है फ्रूट को प्रिजर्व करने के लिए। मेडिकल इक्विपमेंट स्टेरिलाइजेशन ये भी यहाँ पर यूज किया जाता है, बट यहाँ पर जो हाउस होल्ड इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस में ये यूज नहीं की जाती है। तो कौन कौन से हो जाएंगे, ऑप्शन क्या होगा, option C will be the right answer. ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। ये देखिए यहाँ पर जो स्टेरिलाइजेशन है, स्टेरिलाइजेशन ऑफ मेडिकल डिवाइसेस और इक्विपमेंट के लिए cannot withstand high temperature sterilization method, तो ये जो है स्टेरिलाइजेशन के लिए ही बनाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 47 है, consider the following statements. First statement है, India's steel exports to the European Union have increase significantly. जो स्टील इंडस्ट्री है अभी जो है लास्ट 5 इयर्स में इंडिया का जो स्टील एक्सपोर्ट है वो काफ़ी मात्रा में बढ़ गया है। ठीक है, इन फाइनेंशियल ईयर 24 में ये कह रहा है, तो ये ऑप्शन जो होगा, स्टेटमेंट जो होगा वो करेक्ट होगा। ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट सेकंड क्या कह रहा है, Indian steel prices were lower compare to global prices. Global prices के कंपेयर में इसीलिए यहाँ पर जो है एक्सपोर्ट बढ़ा है, क्योंकि यहाँ पर इंडिया की जो स्टील की जो प्राइसेस हैं वो ग्लोबली क्या हैं, इंक्रीज हो रही हैं। ठीक है, लेकिन इंडिया का जो स्टील प्राइस है वो लोअर है, वो डाउन है, इसलिए जो है यहाँ पर क्या हो रहा है कि इसकी स्टील की जो, अ, मार्केटिंग है, ठीक है, वो बढ़ रही है, एक्सपोर्ट बढ़ रहा है। तो कौन सा स्टेट ऑप्शन होगा, option A will be the right answer. क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो स्टेटमेंट सेकंड है वो एक्सप्लेन करता है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या है, इसका प्राइसेस डाउन है, इसलिए जो है यहाँ पर इसको सिग्निफिकेंट जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 48 है, consider the following statements. Statement first है, India is the world's largest importer of vegetable oils. क्या ये करेक्ट है? यस, क्योंकि यहाँ पर जो पाम ऑयल है लार्जेस्ट, अ, मात्रा में पाम ऑयल, पाम हो गया, पाम ऑयल हो गया, सोयाबीन ऑयल हो गया, ठीक है, सनफ्लावर ऑयल हो गया। पाम ऑयल कहाँ से ज़्यादा लेते हैं, तो ये याद रखिएगा, पाम ऑयल जो है इंडिया से लेते हैं। ठीक है, वेजिटेबल ऑयल में पाम जो है इंडिया नहीं, पाम ऑयल कौन कहाँ से लेते हैं? इंडोनेशिया, ठीक है, मैंने इंडिया बोल दिया, सॉरी, इंडोनेशिया, ठीक है। और सनफ्लावर, सनफ्लावर लेते हैं यहाँ से अर्जेंटीना, ठीक है, याद रखिएगा अर्जेंटीना। और यहाँ पर जो सोयाबीन है, सोयाबीन लेते हैं कहाँ से? ये यूक्रेन रशिया जो वार चल रहा है, यूक्रेन, ठीक है, यूक्रेन से लेते हैं। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Option A will be the right answer, क्योंकि यहाँ सिंगापुर है, सिंगापुर से नहीं, यहाँ पर पहले क्या है, इंडोनेशिया, then Malaysia, then यहाँ बोल सकते हैं कि जो थाईलैंड है और सिंगापुर है, ठीक है। अब आता है सिंगापुर चौथे नंबर पे, यहाँ हाईएस्ट किससे लेते हैं? इंडोनेशिया से। ओके, क्वेश्चन नंबर 49 है, which one of the following is the primary affected in thermo thrombocytopenia thrombosis syndrome. तो ये कौन सा उसमें है? प्लेटलेट्स, ठीक है, option B will be the right answer. Thrombocytopenia thrombosis syndrome, ये मतलब थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, इसका क्या मतलब है? प्लेटलेट्स, ठीक है। थ्रोम्बो मीन्स ब्लड क्लॉटिंग, जैसे यहाँ पर अभी मैं समझाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 50 देखते हैं, which one of the following nutrients is not classified under the primary nutrients in balanced fertilization. अभी पढ़े थे कि जो हमारा यहाँ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स होते हैं कौन-कौन से होते हैं? एन पी के, ठीक है। मेजर प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स कौन से होते हैं? ये जो होते हैं एन पी के, जिंक नहीं है, जिंक जो है option D will be the right answer, जो कि not classified under the primary nutrients बोला गया है, ठीक है। जो सेकेंडरी, जो सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स हैं कौन-कौन से हैं? जैसे कि यहाँ पर कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ठीक है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, और यहाँ पर आपका हो गया कि, अ, नाइट्रोजन I think, ठीक है। जो, अ, सेकेंडरी टाइप के न्यूट्रिएंट्स होते हैं या फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ये चीज़। ये है, अ, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया थ्रोम्बोसिस सिंड्रोम, एक रेयर ब्लड डिसऑर्डर है जो करेक्टराइज करता है कि वहाँ पर लो प्लेटलेट्स काउंट होते हैं। तो लो प्लेट, अ, जो प्लेटलेट्स काउंट क्या होता है? थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, और जो ब्लड क्लॉट होता है वो थ्रोम्बोसिस होता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। यहाँ पर जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स कौन होते हैं? N P K, nitrogen, sorry nitrogen मैंने कह दिया था ना उसमें, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ये प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स होते हैं। यहाँ पर जो सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो कौन होते हैं? सल्फर होता है, ना कि नाइट्रोजन। तो मैं प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स को बोलते था, ठीक है, सल्फर, कैल्शियम और मैग्नीशियम। जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो होते हैं iron, zinc, copper, manganese, boron and molybdenum, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर 51 है विद रेफरेंस टू उड़ान, उड़े देश का आम नागरिक स्कीम है और इसके स्टेटमेंट में बोल रहा है, फर्स्ट स्टेटमेंट जो है the main goal of the scheme is to promote low cost airlines and expand flight options for passengers. तो इसका जो मेन गोल है वो स्कीम का जो मेन गोल है वो उसे प्रमोट करना है लो कॉस्ट एयरलाइंस को। मान लीजिए लो कॉस्ट एयरलाइंस को प्रमोट करना है, यहाँ पर कह रहा है कि मेन गोल है ये है तो, बट मेन गोल नहीं है। कॉस्ट, अ, जो लो कॉस्ट है एयरलाइंस की उसे प्रमोट करना है और एक्सपेंड करना है फ्लाइट ऑप्शंस को for the passenger, but main goal यहाँ पर नहीं है, तो ये इनकरेक्ट हो जाएगा। स्टेटमेंट सेकंड है the scheme provides viability gap funding to airlines to bridge the gap between the cost of operations and expected revenues. तो ये करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर जो वाई वायबिलिटी गैप फंडिंग है ये प्रोवाइड करेगा क्या कि अगर किसी भी कंपनी को, जो एयरलाइंस कंपनी है उसे अगर कोई कॉस्ट में लॉन्च, अ, मीन्स लॉस होता है किसी भी फील्ड में, तो उसे यहाँ पर फंडिंग प्रोवाइड की जाएगी बाय the government के द्वारा, ठीक है, तो उसका लॉस जो है यहाँ पर ना होने पाए। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, option B will be the right option, ठीक है। जो प्राइमरी गोल है वो क्या है, सेटअप करना है इस स्कीम के अंडर सेटअप करना है बहुत सारे एयरलाइंस को, जो कि उनको फ्लाइट का जो ऑप्शन है ये भी तो हो सकता है बट लो कॉस्ट में एयरलाइन ये नहीं हो सकता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 52 है, consider the following statements. Tropical cyclones in the Indian Ocean region are formed due to the strong westerly winds. Strong westerly winds में ये ट्रॉपिकल साइक्लोन फॉर्म होते हैं? नहीं, इससे नहीं फॉर्म होते। जब यहाँ रिट्रीटिंग मानसून होता है कि यहाँ बे ऑफ बंगाल में आता है रिट्रीटिंग मानसून, जो कि मेनली किससे अफेक्ट होती हैं, ईस्टर्लीज, ईस्टर्लीज, अ, जो होते हुए स्ट्रॉन्ग वेस्टर्ली विंड्स होती हैं उनके द्वारा ये फॉर्म किए जाते हैं cyclones, tropical cyclones. Coriolis force prevents the formation of cyclone near the equator. Prevent करते हैं साइक्लोन्स को, साइक्लोन फॉर्मेशन को नियर द इक्वेटर। तो क्या जो कोरियोलिस फोर्स इक्वेटर में होते हैं, जो कोरियोलिस फोर्स होते हैं वो इक्वेटर में नहीं बनते हैं। यहाँ पर जो है फाइव, अ, फाइव डिग्री से, फाइव डिग्री लैटिट्यूड से अबव बनते हैं या फाइव डिग्री लैटिट्यूड से बिलो बनते हैं, ना कि इक्वेटर में ही बनते हैं, ठीक है। तो कोरियोलिस फोर्स इक्वेटर में क्या होता है, एब्सेंस होता है, यहाँ पर नहीं होता। ओके, तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये प्रिवेंट करता है फॉर्मेशन साइक्लोन को नियर द इक्वेटर, क्योंकि इक्वेटर में क्या होता है, कोरियोलिस फोर्स नहीं होता, ठीक है। ऑप्शन सॉरी स्टेटमेंट थर्ड है cyclones are more frequent in the Bay of Bengal compare to the Arabian Sea due to the lower humidity levels. ये तो करेक्ट है, ठीक है, ये हाफ करेक्ट है, हाफ इनकरेक्ट है। यहाँ पर लोअर ह्यूमिडिटी नहीं होती, यहाँ पर किसकी वजह से होता है, हाई ह्यूमिडिटी। क्यों? क्योंकि जो अरेबियन सी है उसका टेम्परेचर बे ऑफ बंगाल के कंपेयर में कम होता है, और जो है इसको, आ, जो यहाँ पर आई, जो टेम्परेचर का आई बनता है, कहाँ बनता है, जो, जो यहाँ पर साइक्लोन का आई कहाँ बनता है, यानी बे ऑफ बंगाल में बनता है, ठीक है। बे ऑफ बंगाल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, ओके, क्योंकि ये ज़्यादा सराउंडिंग चारों तरफ से घिरा है लैंड बाउंड्री से, ठीक है। तो यहाँ पर जो टेम्परेचर मैक्सिमम और हाई ह्यूमिडिटी यहाँ पर प्रेसिपिटेशन, सॉरी ये जो है राइजिंग जो कंडीशन है एयर की वो ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं, और हाई डिग्री वहाँ होगी जहाँ टेम्परेचर हाई ह्यूमिडिटी वहाँ होगी जहाँ टेम्परेचर हाई गेस्ट होगा। पोलर रीजन में जीरो ह्यूमिडिटी होती है वहाँ, क्योंकि वहाँ पर टेम्परेचर जो है शून्य होता है, जीरो होता है, ठीक है। तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट और third incorrect, option B will be the right answer, क्योंकि यहाँ पर सेकेंड स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ देख लीजिएगा आप सोल्यूशन में। क्वेश्चन 53 है, consider the following statements regarding the Quad grouping. Quad grouping के रिगार्डिंग बात कर रहा है। स्टेटमेंट फर्स्ट है, India provides technological expertise for cyber security initiatives in achieving the Quad's strategic objectives. India provide करता है टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्टीज को for cyber security initiatives in in achieving the Quad's strategic objectives. क्या करेक्ट है? Yes. Exercise Malabar involves countries of Quad, तो यस ये भी करेक्ट है। मालाबार एक्सरसाइज हर साल होती है, ठीक है। It is a treaty based organisation with a rotating presidency. Treaty based है? नहीं, ट्रीटी बेस्ड नहीं है। और यहाँ रोटेटिंग प्रेसिडेंस भी नहीं, रोटेटिंग प्रेसिडेंसी भी नहीं आती, क्योंकि जो क्वाड ग्रुप है ये एक नॉन फॉर्मल है, नॉन ऑर्गेनाइजेशनल है, ठीक है। तो इसलिए ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। B will be the right option. Question number 54 है, consider the following statements with respect to the Vijayanagar kingdom. Vijayanagar kingdom से रिलेटेड क्या स्टेटमेंट्स हैं? It is the, it is often referred to as a golden age of literature and culture in South India. तो ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। गोल्डन एज कहलाता है कल्चर एंड, अ, जो लिटरेचर है, लिटरेचर का एज है, गोल्डन एज कहलाता है विजयनगर किंगडम, ठीक है।
सेकेंड है sandstone was the primary building material used in Vijayanagar temple construction. देखो यहाँ पर जब वोल्केनिक रॉक, एक वोल्केनिक रॉक होती है, ग्रेनाइटिक रॉक होती है। वोल्केनिक रॉक सबसे ज़्यादा कहाँ, मीन्स कि जो ग्रेनाइटिक रॉक है, ग्रेनाइटिक रॉक कहाँ है, वो पेनिनसुलर रीजन में ग्रेनाइटिक रॉक है। और यहाँ पर जो सैंड स्टोन, सैंड स्टोन किससे बनता है, सैंड स्टोन बनता है, एक तीन रॉक होती हैं, ठीक है, मैं ये समझा दूँ तीन रॉक क्या है। एक होती है इग्नियस, सॉरी एक होती है इग्नियस रॉक, ठीक है, एक होती है इग्नियस रॉक, एक होती है सेडिमेंट्री रॉक, एक होती है मेटामॉर्फिक रॉक, ठीक है। इग्नियस रॉक में क्या होती है, जैसे सिलिका, ये होती है, ग्रेनाइट होती है, ठीक है, और नीस होती है, नीस के द्वारा बनता है, ठीक है। जो यहाँ पर सेडिमेंट्री रॉक में फॉसिल्स होते हैं, ठीक है, जब लेयर के बीच में जैसे यहाँ फॉसिल्स हो गई हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर की वजह से, ठीक है, यहाँ पर सेडिमेंट्री रॉक बनती है। और ये मेटामॉर्फिक रॉक क्या होती है, मेटामॉर्फिक रॉक जैसे सैंड स्टोन वगैरह होते हैं, तो ये जो है कमज़ोर भी होते हैं, ठीक है, किसके कंपेयर में, इग्नियस रॉक के कंपेयर में। तो यहाँ पर मार्बल कहाँ होता है, सेडिमेंट्री रॉक में, जैसे मार्बल होते हैं, ठीक है। तो सैंड स्टोन, यहाँ पर सैंड स्टोन वर्क नहीं करेगा। यहाँ पर जो मान लीजिए कोई भी स्ट्रक्चर है यहाँ पर, तो मोस्टली किस पर डिपेंड करते हैं वो स्ट्रक्चर, ग्रेनाइट पर, ठीक है। तो सैंड स्टोन नहीं, granite was a primary building material used in Vijayanagar temple construction. तो ये चीज़ यहाँ से याद रख सकते हैं। जैसे बहुत सारे ऐसे टेंपल और मॉस्क हैं साउथ इंडिया में जो कि मार्बल से बने हुए हैं, और मार्बल किस किधर से ट्रांसपोर्ट होता है, मार्बल होता है नॉर्थ से। जैसे यहाँ पर कहाँ से होता है, अरावली रेंज से यहाँ पर काट के बनाए जाते हैं, बनाए गए थे बहुत सारे मंदिर और टेंपल और मॉस्क, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, सैंडस्टोन नहीं ग्रेनाइट होगा। Garbhagriha was the distinctive feature of the Vijayanagar temple architecture. Garbhagriha है, गर्भगृह तो यहाँ चारों तरफ मिलेंगे, ठीक है, डिस्टिंक्टिव फीचर यहाँ पर नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ जो Nagara style of temple architecture, Dravid style of architecture, ठीक है, टेम्पल आर्किटेक्चर, उड़ीसा स्ट्रक्चर, यहाँ पर सारी जगह क्या मिलेंगे, गर्भगृह। लेकिन एक फीचर जो है वो डिस्टिंक्ट है, क्या है, वो है गोपुरम्स। गोपुरम्स, ठीक है, गोपुरम्स जो है वो डिस्टिंक्टिव फीचर है, जो कि टेम्पल के क्या है, कहाँ लगता है, जस्ट यहाँ पर एंट्री पॉइंट पर बड़े बड़े ग्रुप, जैसे यहाँ आ, ये टेंपल है, ठीक है, ये टेंपल है, और गोपुरम्स क्या है, इसके एंट्री पॉइंट पर बहुत बड़े बड़े यहाँ पर गोपुरम बनाए जाते थे, काफ़ी ज़्यादा डिज़ाइनिंग, ठीक है, डिज़ाइनिंग होती थी। ये चीज़ यहाँ टेंपल में बिल्डअप है, साउथ इंडिया में जाएंगे देखेंगे तो। क्वेश्चन नंबर 55 है, what is the Kalaripayattu primarily known for. तो ये क्या है, मार्शल आर्ट है, मार्श सॉरी म्यूजिकल नहीं, मार्शल ट्रेडिशन, मार्शल आर्ट है एक, ऑप्शन बी हो जाएगा। यहाँ पर जो मार्शल आर्ट जैसे कलारीपयट्टू है, ये कहाँ का है, ये है केरला का, ठीक है।
सॉरी not Kerala का, ये तमिलनाडु का है, मैंने बोला केरला। कलारीपयट्टू कहाँ का है? ये है आ, यही सॉरी केरला का है, ठीक है। और जैसे थांगटा है, थांगटा कहाँ का है? मणिपुर का, ठीक है। और यहाँ सिल जो और बहुत सारे भांगड़ा जैसे यहाँ हो गया, भांगड़ा हो गया पंजाब का, मर्दानी खेल हो गया यहाँ महाराष्ट्र का, तो ऐसे बहुत सारे जो हमारे ये हैं मार्शल आर्ट्स हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 56 है, consider the following statements. Statement first है, the causative agent of kala azar disease in India is bacterium Escherichia, Escherichia coli. तो ये बैक्टीरियम है, यस, इसी के द्वारा होता है, not virus, virus के द्वारा नहीं होता, बैक्टीरिया के द्वारा, जो, जो बैक्टीरिया का नाम है एस्चेरिचिया कोली, ठीक है। स्टेटमेंट सेकंड है, the World Health Organization has set targets for eliminating kala azar as part of its neglected tropical diseases road map. तो ये रोड मैप इंडिया भी यहाँ पर इनिशिएटिव ले रहा है एलिमिनेट करने के लिए काला आजार को, ठीक है। तो option C will be the right answer. Sorry, यहाँ पर जो है ये इंडिया में जो बैक्टीरिया में जो ना causative agent of kala azar disease in India is bacterium, यहाँ बैक्टीरिया का नाम दूसरा है, ठीक है। सॉरी, बैक्टीरियम जो है ये विसरल लीशमानियासिस, इसे काला आजार को बोलते हैं, बैक्टीरियल लीशमानियासिस, ठीक है। ये होता है प्रोटोजोआ पैरासाइट से, ना कि बैक्टीरिया से। लीशमानिया डोनोवानी ये एक बैक्टीरिया, सॉरी पैरासाइट है, इसके वजह से होता है, ठीक है। और ये ट्रांसमिट करता है through bite of infected female sand flies, और ये प्राइमरली अफेक्ट करता है इंटरनल ऑर्गन्स को, जैसे liver, spleen, bone marrow etcetera. और जो डब्ल्यू एच ओ है ये टारगेट सेट किया है ऐसे काला आजार को एलिमिनेट करने के लिए, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। प्रोटोजोआ पैरासाइट होता है इसकी वजह से, और लीशमानियासिस डोनोवानी ये यहाँ का पैरासाइट है, इससे ये काला आजार होता है, ठीक है। जो डब्ल्यू एच ओ की एलिमिनेशन जो टारगेट है काला आजार का, वो एक पार्ट है नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज़ का, ठीक है। नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिसीज़ का रोड मैप है। इंडिया भी इसके एक्सटेंशन के लिए मीन्स कि काला आजार को एलिमिनेट करने के लिए पब्लिक हेल्थ इशू को लॉन्च किया है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 57 है, enhanced rock weathering process seen in the news recently help, कौन सा होगा? इनहेंस्ड रॉक वेदरिंग प्रोसेस, तो ये कौन सा होगा? स्टेटमेंट होगा, ऑप्शन होगा B, capturing and storing atmospheric C O two through chemical reactions with crushed silicate rock, ठीक है। इसकी वजह से यहाँ पर अब वेदरिंग होता क्या है? वेदरिंग वो होता है कि जैसे रॉक जैसे यहाँ पर कमज़ोर हुई, ठीक है, तो उसका ट्रांसपोर्टेशन ऑफ रॉक होगा। और यहाँ पर वेदरिंग को erosion of, erosion of rock, ठीक है, due to the penetration of C O two and it become weak the rock particles, और क्रश कर देते हैं सिलिकेट रॉक्स को, ताकि इसका, और इसका जो है ट्रांसपोर्टेशन होने लगता है। वेदरिंग यही होता है कि transportation of rocks, okay, due to erosion. First state में फर्स्ट ऑप्शन है इम्प्रूविंग सॉइल स्ट्रक्चर, इम्प्रूव नहीं करता सॉइल स्ट्रक्चर को। Increasing the conductivity of ground water, नहीं, ये भी नहीं होगा। By altering the pH balance of aquifers, नहीं, ये भी नहीं होगा। Enhancing the production of geothermal energy, geothermal energy से रिलेटेड है तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 है, consider the following statements. Climate finance is funding aimed at supporting. देखो मैं जहाँ जब यहाँ पर जियोग्राफी पढ़ाऊँगा तो ये वेदरिंग वगैरह वहाँ पर डिस्कस करूँगा बहुत अच्छे से आपके साथ, ठीक है। Climate finance is funding aimed at supporting actions to mitigate and adapt to climate change. तो क्लाइमेट फाइनेंस एक एम है फंडिंग का at supporting actions to mitigate and adapt to climate change. Yes, the funding under climate finance must come from public source only. क्या पब्लिक सोर्स ओनली से आता है? नहीं, public as well as private से आता है, ठीक है। गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और जो है प्राइवेट सेक्टर से भी यहाँ पर आते हैं, जैसे कॉर्पोरेट अफेयर्स, यहाँ पर कंपनीज या फिर प्रोजेक्ट लगाते हैं तो वो जो है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, क्लाइमेट फाइनेंस से रिलेटेड, जैसे यहाँ पर रिन्यूएबल या फिर ग्रीन बिल्डिंग्स या ग्रीन बिल्डिंग प्रोजेक्ट होते हैं वो सेटअप करते हैं। यूनाइटेड जो यूनेप ट्रिपल सी ट्रैक करता है क्लाइमेट फाइनेंस को flow from the developed to developing, क्या ये ट्रैक करता है? नहीं, ये केवल और केवल फ्रेमवर्क करता है और रेगुलेट करता है फाइनेंस को, ठीक है, क्लाइमेट फाइनेंस को। पर जो ओ ई सी डी है, O E C D organisation for economic cooperation and development, ये यहाँ पर ट्रैक करता है क्लाइमेट फाइनेंस को कि डेवलप्ड कंट्री जैसे 100 बिलियन का टारगेट है कि पर ईयर 100 बिलियन डॉलर कौन देगा, developed country to developing country को, ठीक है, 100 billion dollar every year. New collective quantified, uh, goal is a new climate finance target being developed to support developing countries in their climate efforts post 2025। तो ये भी क्या हो जाएगा, correct. So option first and four will be the right, uh, it means statement first and statement fourth and option D will be the right answer, ठीक है।
तो ये मैंने आपको समझा दिया। अगर आपको और चीज़ पढ़ना है तो आप सोल्यूशन दे सकते हैं, काफ़ी लंबा चौड़ा सोल्यूशन है, आप देख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 59 है, The Supreme Court of India recently introduced a new statue of Lady Justice. In contrast to the conventional representation, the new statue does not feature a blindfold. This absence of the blindfold is symbolic of. Means कि जो न्यू स्टेचू बनी है, जैसे यहाँ पर जैसे, आ, वो ना लेडी जस्टिस खड़ी रहती है, जब कोई जजमेंट देते हैं तो उसके स-, आ, जज के सामने लेडी जस्टिस, ए, ए, मतलब वहाँ पर स्टैंड रहती है, तो उसका जो, आ, ब्लाइंड फोल्ड है उसे हटा दिया गया है, ठीक है, ओपन, आ, फोल्ड कर दिया गया है। तो इसका ये है कि इसका जो एब्सेंस है ब्लाइंड फोल्ड का वो सिंबॉलिक था। कौन सा सिंबॉलिक था कि इसका ये है absence of, absence of blind fold इसका सिंबॉलिक है, क्या है? तो इसका ये, आ, an emphasis on transparency and the judiciary awareness of social realities and diversity. Option B will be the right answer होगा, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन क्या है, the judiciary ability to enforce laws with greater severity and strictness, क्या ये है होगा? होगा, बट यहाँ पर प्राइमरी जो ऑब्जेक्टिव्स है इसका ब्लाइंड फोल्ड, अ, जो एब्सेंस है इसका सिंबॉलिक क्या होगा, ये नहीं होगा। A shift towards prioritizing punitive measures over restrictive measures, ये भी नहीं होगा। The judiciary focus on maintaining traditional values without adapting to, अगर ट्रेडिशनल वैल्यू होगी होती तो यहाँ पर ब्लाइंड फोल्ड को क्यों हटाया जाता, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग हो जाएगा। और सिक्सटी, क्वेश्चन नंबर 60 है, consider the following statements. Galathea Bay is located in the Lakshadweep island, totally incorrect, क्योंकि लक्षद्वीप आइलैंड में नहीं है, यहाँ पर निकोबार आइलैंड में है। अभी जो है यहाँ पर एक प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है जो कि international container transport transshipment port बनाया जा रहा है, ठीक है, गलतिया नेशनल पार्क में है, जो कि निकोबार आइलैंड में है। ने, अ, दो नेशनल पार्क हैं, गलतिया नेशनल पार्क एक और है, वो कमेंट बॉक्स में दीजिए कौन सा है। सेकंड ऑप्शन, सेकंड स्टेटमेंट है, the new international container transport port at Galathea Bay has been designed as India's major port. क्या मेजर पोर्ट है? यस, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पर स्टार्ट करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो थे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। Okay, consider the following statements, consider the following communication technologies. ये कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज हैं closed circuit television, radio frequency identification, wireless local area network. Which of the above are considered short range devices technologies? Short range, uh, short range devices या फिर टेक्नोलॉजीज किन्हें कंसिडर किया जाता है? शॉर्ट रेंज डिवाइसेस जैसे मान लो यहाँ पर रिमोट से कोई भी चीज़ चलाते हैं या फिर कोई भी चीज़, अ, मीन्स कि उसे, अ, ट्रांसक्रिप्ट करती है या फिर, अ, वहाँ पे ट्रिप करती है, ट्रैप करती है। जैसे मान लो आ, यहाँ पर जो फास्ट टैग है, फास्ट टैग ना, फास्ट टैग चल रहा था, अभी जो है रिप्लेस करेगी, एक टेक्नोलॉजी आ रही है वो भी इसे फास्ट टैग को रिप्लेस करेगी, ठीक है। फास्ट टैग क्या करता है, इसे ट्रांसमिट करता है अपने डेटा को, और यहाँ से जब गाड़ी में किसी व्हीकल में लगेगा तो उसे ट्रांसमिट करता है, तो यहाँ से उसका चार्ज जो है अपने आप काट, कट जाता है ऑटोमेटिक, ठीक है। तो ये होते हैं। और क्लोज सिस्टम जैसे टीवी वगैरह, रिमोट वगैरह होते हैं, इंफ्रारेड रेडिएशन उनके बीच में होता है ना, रिमोट से कोई भी चीज़ चलाओगे तो वो कंट्रोल करेगा, ठीक है। तो उसकी जो डेट रेज हैं वो ट्रांसमिट होगी। तो क्लोज सर्किट टेलीविज़न ये भी होगा। आर एफ आई डी ये लगता है कहाँ पर, आर एफ आई डी लगता है यहाँ पर जैसे, जैसे फास्ट टैग वगैरह होते हैं, ठीक है। वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क ये भी हो जाएगा। तो option D will be the right answer. Okay, next question, which one of the following is the context in in the term qubit is mention. Qubit क्या होता है, दो, जीरो एंड वन, ठीक है। ये लेता है कौन, ये लेता है क्वांटम कंप्यूटिंग। ओके, तो ये चीज़ याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to web 3.0 consider the following statements. Statement first है, web 3.0 technology enables people to control their own data. एक तो मैं ये बता दूं कि जो वेब, वेब वन का मतलब क्या था, वेब वन का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो कंपनियां हैं जो भी इस चीज़ को डेटा को प्रोवाइड करती हैं वही क्या करेंगी, डेटा को कंट्रोल करेंगे, हैंडल करेंगे। वेब 2.0 का ये मतलब था कि डेटा जो है वो ट्रांसमिट किया जाएगा, मीन्स जैसे वहाँ पर क्या था, वॉइस ओनली, वॉइस ओनली था। वेब 2.0 में क्या होगा, डेटा भी जाएगा, मतलब कि internet plus voice, internet plus voice, और ये हैंडल करेंगे कौन, कंपनी ही हैंडल करेंगे। और यहाँ पर जो फ्लेक्सिबिलिटी होगी थोड़ी बहुत होगी, ठीक है। मीन्स डेटा को कंट्रोल करने की पावर जो होगी वो कंपनी के पास होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो डिवाइसेस हैं वो किसके पास होंगी, वो कंज्यूमर के पास होंगी। वेब थ्री पॉइंट, थ्री पॉइंट टू का मतलब ये है कि जो डेटा है वो कौन कंट्रोल करेगा, अब कंपनी नहीं, अब जो कंज्यूमर है वो खुद ही अपने आप अपने डेटा को, पीपल खुद अपने डेटा को कंट्रोल करेंगे। तो इसका ये मतलब है। तो वेब 3.0 टेक्नोलॉजी इनेबल करती है पीपल को, पीपल के लिए कि वो अपने डेटा को स्वयं कंट्रोल करें, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन, करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। स्टेटमेंट सेकंड क्या है, in web 3.0 world there can be blockchain based social network, तो will be correct, yes. Three statement है, थर्ड स्टेटमेंट है web 3.0 is operated by users collectively rather than a corporation. तो यहाँ पर जो है कॉरपोरेशन नहीं कंट्रोल करेगी, यहाँ पर पीपल कलेक्टिवली कंट्रोल करेंगे। ओके, तो option D will be the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, with reference to the steel lightning lighting how do sodium lamps differ from LED lamps. तो ऐसे क्वेश्चन फ्रिक्वेंटली पूछे गए हैं यूपीएससी में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे ऐसे कोई डिफरेंसेस पूछे तो वो यहाँ पर फोकस करके चलिएगा, ठीक है। स्टेटमेंट फर्स्ट है, sodium lamps produce light in 360 degrees but it is not so in case of LED bulb. तो statement will be correct. As street lights sodium lamps have longer life span. Sodium longer life span है नहीं, यहाँ पर एलईडी लाइफ, जो एलईडी लैंप है उसका स्ट्रॉन्गर लाइफ, जैसे आपने एक बार एलईडी लगा दिया तो काफ़ी दिनों तक, काफ़ी महीनों तक चलता है, ठीक है। लेकिन सोडियम जो लैंप है वो काफ़ी दिनों तक नहीं चलता है, ठीक है, लेकिन फोकस उसका काफ़ी ज़्यादा होता है। थर्ड स्टेटमेंट है, the spectrum of visible light from sodium lamps is almost monochromatic while LED lamps offer significant colour advantages in street lighting. तो ये एलईडी बल्ब कहाँ ज़्यादा लगते हैं? स्ट्रीट लाइटिंग में, तो ये ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा स्टेटमेंट। तो option means one and third statement will be correct, यहाँ पर सेकेंड जो है वो इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट एंड आज के जो टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है, Bollgard first and Bollgard second technologies mention in the context of. तो बोलगार्ड फर्स्ट और बोलगार्ड सेकेंड ये हैं एक gene means genetically modified crops plants हैं, ठीक है। बोलगार्ड फर्स्ट और बोलगार्ड सेकेंड, जैसे यहाँ पर क्राई ए सी वन, ठीक है, और क्राई ए बी वन, यहाँ पर ये क्या है, इसके जीन हैं, ठीक है। यह जीन याद रखिएगा कि बोलगार्ड फर्स्ट जो बीटी कॉटन है, बीटी कॉटन, बीटी कॉटन में ये जो है जीन है, ठीक है, cry A C one, cry A B one, ठीक है। और यहाँ पर बोलगार्ड फर्स्ट और बोलगार्ड सेकेंड जो है ये प्लांट्स टेक्नोलॉजीज ये डेवलप, डेवलप करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप प्लांट्स को, ठीक है। ये दोनों टेक्नोलॉजी है इसके। तो right option will be option B, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं इनके बारे में, क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर क्राई ए सी वन नहीं है, क्राई वन ए सी और cry, cry to A B ये हैं इसके, आ, बोल वार्म है जो कैटरपिलर को यहाँ पर मार देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ या-, याद रखिएगा, ठीक है। ये बीटी कॉटन के लिए बैसिलस थुरिंजिएंसिस, यहाँ पर यह है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये चीज़ याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट, बोलगार्ड फर्स्ट और बोलगार्ड सेकेंड।
ठीक है, तो आज का टेस्ट यहीं पर ख़त्म होता है। तो इस चैनल को प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर आप लाइव क्लास चाहते हैं कि मैं आप, आप लाइव क्लास आऊँ तो यहाँ आप पार्टिसिपेट करिए। मोर देन मुझे 50 लाइक चाहिए, ठीक है, तभी मैं यहाँ पर लाइव क्लास ले पाऊँगा। अदरवाइज़ आठ दस या फिर बीस बच्चों के बीच में कंपटीशन यहाँ पर आ, सही नहीं होगा, ठीक है। तो आप पार्टिसिपेट करिए फुल स्ट्रेंथ के साथ। मैं यहाँ पर लाइव क्लास लूँगा तो वहाँ मज़े से करेंगे, बहुत मज़ा आएगा वहाँ पर करने में कि आप जैसे लाइव में आप आंसर पोस्ट करेंगे, मुझे भी मज़ा आएगा आपको आ, और चीज़ें बताने में, ठीक है। मैं जो अभी शॉर्ट बता रहा हूँ काफ़ी लॉन्ग में मीन्स कि आपको डिटेल डिस्कशन होगा वहाँ पर, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में। Thank you for watching, have a great day.